CYBERCITY गुरुग्राम के अशोक विहार फेस 3 स्थित गोविंद गत्ता फैक्ट्री में एक बड़ा हादसा हो गया। दरअसल इस कंपनी में काम करने के दौरान एक मजदूर का हाथ मशीन में आने से कट गया, जिसके बाद घायल मजदूर को गुरुग्राम के एक ईएसआई अस्पताल में भर्ती कराया गया, लेकिन मजदूर की हालत गंभीर हुई, जिसके बाद डॉक्टरों ने उसे दिल्ली रेफर कर दिया।
उसके हाथ में आई, उसको हम उसके हाथ में हाथ, हाथ कट गया उंगली, तो हम उसको ई एस आई ले गए। ई एस आई लेने के बाद में उसका भाई बोला कि भाई साहब मैं यहाँ नहीं, नहीं कराऊंगा, कोलंबिया कराऊंगा। हम भाई कोलंबिया करा ले। वो कोलंबिया ले गए तो कोलंबिया में कितना पैसा बताया, वो बोला अब सफदरजंग ले जाऊंगा। हमने कहा था ई एस आई में करा ले, ई एस आई वाला रेफर कराता है ऑल इंडिया के।
हालांकि ये कोई पहला वाकया नहीं है, इससे पहले भी अशोक विहार फेस 3 गोविंद पैकर्स गत्ता फैक्ट्री में एक हादसा हुआ था, जिसमें एक मजदूर का हाथ मशीन में आने से कट गया था। लेकिन इस बार इस 22 वर्षीय मजदूर का आरोप है कि वह हेल्पर है, लेकिन मकान मालिक, लेकिन फैक्ट्री के मालिक ने जबरन दबाव डालकर उसे मशीन चलवाई, जिससे यह हादसा हो गया। आपको बता दें कि ये पूरा वाकया 9 सितंबर का है, जिस दिन उत्तर प्रदेश के प्रतापगढ़ का रहने वाला ये युवक कंपनी में काम करता है। 6 महीने पहले इस फैक्ट्री में इसने ज्वाइन किया था और काम कर रहा था। हालांकि ये आईटीआई पास नहीं है, लेकिन इसके बावजूद भी कंपनी के मालिक ने उसे मशीन चलवाई, जिसके बाद ये हादसा हो गया। फिलहाल कंपनी मालिक इस पूरे हादसे को निराधार बता रहा है और इसमें कहीं ना कहीं मजदूर की ही गलती बता रहा है।
नहीं, मशीन में साइलेंसर वगैरह ब्रेक सब कुछ लगे हुए हैं, उसकी गलती से ही हाथ आया है, ध्यान नहीं दिया। बाकी मैं था भी नहीं दुर्घटना स्थान पर। बाकी हाथ आया, उसके बाद ई एस आई हम हॉस्पिटल ले गए, वहाँ इलाज प्रॉपर हो रहा था। बाकी इनके भाई ने इलाज नहीं होने दिया। फिर कोलंबिया लेके गए, कोलंबिया लेके गए तो वहाँ उन्होंने कहा कि हर दो-दो लाख रुपए 4 बार ऑपरेशन होगा। मैंने कहा भाई मेरा इतना बहुत नहीं है, जो हो सकता है आधा पद्दा मैं देने के लिए राजी हूँ। उन्होंने बोला नहीं पूरा ही देना पड़ेगा। फिर उनके किसी चाचा ने मेरे को धमकाया, बोला केस करूंगा। मैंने जी वो आपकी राइट बनता है, आप कर सकते हो। फिर मैं सफदरजंग भी गया, पूरी रात भी रहा। उन्होंने मेरे को बोला जी आप यहाँ क्यों आए हो, बदतमीजी से पेश आए। मैं फिर वापसी गया नहीं। बाकी मैं इस तरह से मदद करना चाहता था। ई एस आई में जो कन्वर्ट था सारा हिसाब किताब सब तरह से। वो ऑपरेटर है, उसको तो पहले से ही पता है, इस लाइन में काम कर चुका है, 5-7 साल का एक्सपीरियंस बता रहा था, और वो पहले से ही पता है कि मशीन खतरनाक है, और मशीन तो कोई भी है मिस्टेक होगी तो खतरनाक ही है जी, हम इसमें कुछ नहीं कर सकते। बाकी मिस्त्री के नाते तो उसको सब कुछ पता है, हेल्पर है नहीं वो, मिस्त्री था प्रॉपर। ये उसका गलत आरोप है। बाकी यहाँ जो लड़के हैं उनसे पूछ सकते हैं, इसके साथ में ठेकेदारी में काम कर रहा था 25-26 तारीख से मेरे यहाँ, उन्होंने दोनों ने मिलकर ठेका लिया था 300 रुपये हज़ार के हिसाब से।
उसी हिसाब से काम कर रहे थे। सरकार के अगेंस्ट मिलेगा, जो ईएसआई देगी वो देगी, बाकी कोर्ट में जो फैसला होगा उसको मानेंगे।
वहीं इस पूरे मामले की सूचना जैसे ही गुरुग्राम पुलिस को लगी, गुरुग्राम के सेक्टर 5 थाने से पुलिस ने फैक्ट्री मालिक योगेंद्र सिंह राठौर के खिलाफ विभिन्न धाराओं के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया है। लेकिन सवाल यह उठता है कि फैक्ट्री मालिक की लापरवाही के चलते एक 22 वर्षीय नौजवान के साथ इतना गंभीर हादसा हो गया। ऐसे में देखना होगा कि गुरुग्राम पुलिस मामले में क्या कार्रवाई करती है।